Hello friends, welcome to kitchenya. क्यों ना आज कुछ खट्टा मीठा हो जाए, तो चलिए शुरू करते हैं aambikilaunji के साथ।
आज हम बनाने वाले हैं aambikilaunji. इसको हम कैरी के नाम से भी जानते हैं, कच्चे आम के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और गैस पर मैंने ये कुकर रख लिया है। अब कुकर में मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। ऑयल को हीट हो जाने देते हैं। गैस का फ्लेम हम मीडियम पे रखेंगे। ऑयल हमारा हीट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून जीरा। साथ ही में हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून राई, वन फोर टीस्पून मेथी दाना और दो पिंच हींग। एक बार मिक्स कर देते हैं इनको। सारी चीजें क्रैकल हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सौंफ। ये सौंफ दरदरी कुटी हुई है, अगर आप चाहें तो सौंफ का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। मिक्स कर देते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। और अब हम इसमें ये डालेंगे आंबी। ये दो मीडियम साइज की आंबी है। इनको मैंने पहले अच्छी तरीके से छील के और फिर इस तरीके से लंबे टुकड़ों में काट लिया है। तो डाल देते हैं इसको भी, मिक्स कर देते हैं। अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून काला नमक और ये वन फोर टीस्पून व्हाइट नमक है। इसे आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर वन फोर टीस्पून डाला है। एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये इसको बहुत अच्छा कलर देगी। वन फोर टीस्पून गरम मसाला और हम यहाँ पे डाल रहे हैं दो टेबलस्पून शुगर। शुगर की जगह अगर आप गुड़ का यूज करना चाहें तो आप गुड़ का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और अब हम इसको कवर करके कुक करेंगे।
कुकर का ढक्कन हम बंद कर लेते हैं। गैस को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखेंगे और एक विसल आने का वेट करेंगे। एक विसल आने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। कुकर का प्रेशर हमें रिलीज नहीं करना है, इसे हम अपने आप रिलीज होने देंगे। कुकर का प्रेशर रिलीज हो गया है तो इसको हम एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। हमारी आम्बी की खट्टी मीठी लौंजी बनकर एकदम तैयार है। देखने में तो बहुत ही अच्छी लग रही है। एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से कुक हो गई है। ये देखिए, देखने में कितनी सुंदर लग रही है, कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी आई है इसकी एकदम। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। हमारी आम्बी की, कैरी की, कच्चे आम की खट्टी मीठी लौंजी बनकर एक, एकदम तैयार है। जिस भी नाम से आप इसको जानते हैं उसी नाम से आप इसको बुला सकते हैं, लेकिन ये लौंजी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप एक बार इसको बनाइए, ट्राई कीजिए और फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।